नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं the unique classes. आज हम लोग Jharkhand ki janganana का यह तीसरा वीडियो देखेंगे। अगर आप पहले दो वीडियो को नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों वीडियो का लिंक मिलेगा, आप पहले उस दोनों वीडियो को देखें फिर यह वीडियो को देखें। चाहे वह किसी भी लेवल का क्वेश्चन हो, किसी भी बुक का क्वेश्चन हो, किसी भी एग्जाम का क्वेश्चन हो या कहीं का क्वेश्चन हो, आपसे अब कोई क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। आइए दोस्तों, हम लोग आज पढ़ेंगे एससी एसटी, जिसे हम लोग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति सबसे अधिक किस जिले में पाए जाते हैं। अगर परसेंटेज के हिसाब से बात की जाए तो किस जिले में बात पाए जाते हैं, परसेंटेज के हिसाब से बात की जाए तो किस जिले में न्यूनतम सबसे कम पाए जाते हैं। आइए हम आप लोग को यहाँ एक आंकड़ा देने की कोशिश किए हैं, आंकड़ा देने की कोशिश की है, चूंकि ये इस चीज़ें आप लोग को समझना नहीं, चूंकि याद रखना पड़ेगा, तो इसमें समझने की कम बातें, याद रखने की बातें ज़्यादा आती, तो आपको टाइम टू टाइम अपने नोटबुक में इसे नोट कर लीजिएगा, टाइम टू टाइम इसे देखते रहिएगा, चीज़ें याद हो जाएगी, इसमें समझने की बातें कम है। आइए देखते हैं, जिसे हम लोग एससी और एसटी के नाम से जानते हैं, अनुसूचित जाति जिसे हम लोग एससी कहते हैं। एससी जो सबसे अधिक यहाँ अधिकतम की बात की जा रही है तो सबसे अधिकतम पलामू, धनबाद, चतरा, गिरिडीह, गढ़वा में पाए जाते हैं। ऐसे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं, तो हम ऐसे लिखवा सकते थे आप लोग पलामू सिर्फ और न्यूनतम पाए जाते हैं तो गढ़वा, लेकिन नहीं, सभी एग्जाम में अगर पूछे जाए, अगर सभी एग्जाम को हम लोग ध्यान में रखते हुए पढ़ते हैं तो कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए हम लोग एक बार पढ़ें, पूर्ण जानकारी के साथ पढ़ें। पलामू में पाँच लाख छत्तीस हजार तीन सौ बेरासी लोग रहते हैं जो अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं। अगर आपको ये आंकड़ा नहीं दिख रहा होगा तो आप इसे लिख लीजिए पाँच लाख छत्तीस हजार तीन सौ बेरासी लोग। धनबाद में चार लाख सैंतीस हजार तीन सौ नौ लोग, चतरा में तीन लाख चालीस हजार पाँच सौ तिरपन लोग, गिरिडीह में तीन लाख पच्चीस हजार चार सौ तिरानवे लोग और गढ़वा में तीन लाख उन्नीस हजार नौ सौ छियालीस लोग। तो आप अगर चीजों को पढ़िएगा तो संपूर्ण जानकारी के साथ पढ़ें। अब हम लोग देखते हैं कि सबसे अधिक जो प्रतिशत में बात की जाए, प्रतिशत में बात की जाए तो कहाँ पाई जाती है, तो प्रतिशत में अगर बात की जाए कि सबसे अधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत में बात की जाए तो कहाँ पाई जाती है, तो चतरा में पाई जाती है, फिर पलामू में पाई जाती है, गढ़वा में पाई जाती है, लातेहार में और हजारीबाग में पाई जाती है। मैं आप लोग को एक घटते क्रम में एक यहाँ आंकड़ा देने की कोशिश की है। चतरा में बत्तीस पॉइंट सात प्रतिशत, सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत, चौबीस पॉइंट दो प्रतिशत, इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत, सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत। अब हम आप लोग आप लोग देख लिए अनुसूचित अनुसूचित जाति के बारे में, अनुसूचित जनजाति के बारे में आप लोग प्रतिशत में भी देख लिए। अब हम लोग देख लेते हैं कि सबसे न्यूनतम, सबसे कम कहाँ पाए जाते हैं। तो सबसे कम जो अनुसूचित जाति की बात करें तो पाकुड़ में पाए जाते हैं तीन पॉइंट एक छः प्रतिशत पाकुड़ में, गुमला में तीन पॉइंट टू जीरो प्रतिशत, लोहरदगा में तीन पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत, पश्चिमी सिंहभूम में तीन पॉइंट आठ जीरो प्रतिशत, खूंटी में चार पॉइंट फाइव जीरो प्रतिशत। अब हम लोग देख लेते हैं अनुसूचित जनजाति, अर्थात हम लोग यहाँ एसटी की बात कर रहे हैं, हम लोग यहाँ एससी की बात किए थे। पहले जो ये आंकड़ा आपको दिख रहा है वह एससी की आंकड़ा है। एससी और एसटी तो आप लोग को पता ही होगा। तो एससी की आंकड़ा है, सबसे अधिक एससी कहाँ पाए जाते हैं, चाहे प्रतिशत की बात करें सबसे प्रतिशत में अधिक कहाँ पाए जाते हैं या न्यूनतम में कहाँ पाए जाते हैं। अनुसूचित जनजाति अर्थात हम लोग एसटी की जो ये साइड हम लोग बात कर रहे हैं वो एसटी की बात करेंगे। दोस्तों अब हम लोग देखते हैं अनुसूचित जनजाति के बारे में, जिसे हम लोग एसटी के नाम से जानते हैं। तो सबसे अधिक एसटी कहाँ पाए जाते हैं, झारखंड के किस जिले में पाए जाते हैं, तो रांची में एक लाख बेरासी, एक लाख बयालीस हजार सोलह व्यक्ति रांची में पाए जाते हैं, जो अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत आते हैं अर्थात एसटी के अंतर्गत आते हैं। पश्चिमी सिंहभूम में एक लाख ग्यारह हजार दो सौ छियानवे व्यक्ति, गुमला में सात लाख छह हजार सात सौ चौवन व्यक्ति, पूर्वी सिंहभूम में छह लाख तिरपन हजार नौ सौ तेईस व्यक्ति और दुमका में पाँच लाख पाँच लाख इकहत्तर हजार सतहत्तर व्यक्ति। तो आप ये आंकड़ा को देखिए, हम आंकड़ा को घटते क्रम में सजाने की कोशिश की है ताकि आपको समझने में काफ़ी सहूलियत प्रदान हो। अगर प्रतिशत में बात की जाए तो खूंटी, सिमडेगा, गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, लोहरदगा, देखिए अब तिहत्तर, सत्तर, अड़सठ, सड़सठ और छप्पन, ये सारे जो आंकड़े हैं यहाँ हम लोग देखने को मिल रहा है कि सबसे अधिक अगर प्रतिशत में बात की गई है, अगर वहाँ देखी गई तो खूंटी में सबसे अधिक, अगर प्रतिशत की बात करें तो खूंटी में सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति पाए जाते हैं अर्थात एसटी पाए जाते हैं। अगर हम लोग प्रतिशत में न्यूनतम की बात करें, अगर प्रश्न ऐसा आ जाता है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अर्थात एसटी झारखंड के किस जिले में सबसे कम पाई जाती है, तो कोडरमा में देखिए एक प्रतिशत पाई जाती है, चतरा में चार पॉइंट चार जीरो प्रतिशत पाई जाती है, हजारीबाग में सात प्रतिशत पाई जाती है, धनबाद में आठ पॉइंट सात प्रतिशत पाई जाती है, पलामू में नौ पॉइंट थ्री प्रतिशत पाई जाती है। तो ये आप आंकड़ा को, ये आंकड़ा जो है आंकड़ा आप देखते रहिएगा, चीजें आपको याद हो जाएगी। अब यहाँ देखिए कि अल्पसंख्यक धर्म की एक सूची है। यहाँ हमारे झारखंड में अल्पसंख्यक लोग भी हैं, उसमें से अल्पसंख्यक के अंतर्गत आते हैं मुस्लिम, सिख, बौद्ध, ईसाई और जैन। अगर अल्पसंख्यकों में से पूछा जाए कि अल्पसंख्यकों, अल्पसंख्यक में से सबसे ज्यादा जनसंख्या किसकी है, तो है वो है मुस्लिम जनजाति, मुस्लिम, मुस्लिम धर्म के लोगों की। वे हमारे, हमारे कुल जनसंख्या, हमारे कुल जनसंख्या का 14.5% मुस्लिम लोगों की आबादी है। सिख की 0.22% कुल आबादी में, बौद्ध लोगों की, बौद्ध धर्म मानने वाले लोगों की 0.03 ये भी है कुल आबादी में। झारखंड के कुल आबादी में ईसाई है का है 4.3%, ये भी है कुल आबादी में, और जैन का है 0.05% झारखंड के कुल आबादी में। उम्मीद है दोस्तों यह आपको वीडियो समझ आया होगा। या आंकड़ा फिर से कहते हैं, आपको आंकड़ा समझने के लिए कम आपको आध आधा टाइम टू टाइम आपको पढ़ना ही पड़ेगा, इसका कोई उपाय नहीं है। इसलिए हम आ-, आपको आंकड़ा पहले लिखवा चुके हैं ताकि आप इसे अस-, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।